हेलो एवरिमन स्वागत है आपका हमारा चैनल ट्रोटेक अन्बॉक्सिंग पे आज हम अन्बॉक्स करने वाले हैं टेल 3500 सो गैस वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज हमारा चैनल को सस्क्राइब करें कॉमेंट करें और शेयर करें सो चले देखते हैं इसमें आपका डबा पे क्या कॉन्फिक्रिशन मिल जाता है किस टैप का इसका लुक है और इसमें क्या-क्या फेसिफिकेशन है सो पहले आ जाते हैं यहाँ पे आपको देख लेते हैं इसका मॉडल सो यहाँ पर आपको पहले मिल जाता है सीरियल नम्मर साथ में यहाँ पर मॉडल मिल जाता है आप देख सकते हैं टेल 15 35 का आपका मिल जाता है साथ में यहाँ पर आपको 1 TV के स्टोरेज मिल जाता है 8GB RAM मिल जाता है 15.6 स्क्रिन साइज मिल जाता है फुल एच्टी आएफाइव 11 जनेशन प्रोसेशर है 8GB RAM है वन डेरवाट हार्डिक्स है और यह डॉस मसीन के साथ है इट मिन्स कि आप इंडो अपना हिसाब से इसमें डलवा सकते हैं जो आप यूज करना चाहते हैं अगर मैनुफेक्टिंग की बात करें तो सब्टेंबर 2021 क इसका मैनुफेक्टिंग है और अगर इसकी प्राइस की बात करें तो मार्केट में जो इसका प्राइस है अप्रोक्स 54-54 500 का अप्रोक्स ही आपको मिल जाएगा जब एक अंदर एक लाप्टॉप मिलता है साथ में एक एंटिवारेस में का मिल जाता है यह आपका 15 महने के ल सकते हैं साथ में आप अगर बात करें इसका चार्जर का तो इसमें आपको 45 वाट का चार्जर मिल जाता है यहां पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक जयोता आपको और इंचल पाऊर आपको एन जाता है और साथ में एक ट्यूटक ऊरिज़न डापको चार्जर मिल जाता है मेट बाइट टल कि 45 वाट को है अगर टाइक की बात करें तेफ और को कम टाइमिंग है चार्जिंग का देर गंटे के मंदर आपको यह चार्ज हो जाएगा तो यहाँ पर आप लुक देख सकते हैं डबा आपका लैप्टॉप का लुक मैं दिखाता हूँ यहाँ पर जो इसका आपका लुक है मेटल कोटेड लुक है वैसे यह फाइबर बॉड़ी में है लेकिन लुक सिल्वर है का लार इसमें सिल्वर है और यह सिल्वर कोटेड लुक है आप यहां पर पूरा लुक देख सकते हैं बहुत बड़ी है configuration है इसमें company ने configuration बहुत बड़ी है डाला है यहां पर आपका i5 11 generations का processor मिल जाता है साथ में यहां पर आपको touchpad की बात करें तो dual finger gesture touchpad मिल जाता है और diamond cutting के साथ है बारसर touchpad आपको यहां पर देखने को मिलता है साथ में waterproof keyboard मिल जाता है chocolate with memory key के साथ और इसमें आपको मिल जाता है backlight भी और finger print भी यह दो feature इसमें आपको मिल जाता है keyboard में एक backlight मिल जाता है और साथ में power on off के पास में आपको मिल जाता है finger print भी सो यहां पर आपको देख सकते हैं डेलगा कीबुरर्ड है इसमें आपका पंदर पुंडपन 6 का स्कृीन साइज है anti-clear है और full HD displays में आपको मिलता है 720 का कैमरा है साथ में एक सिंगल मैक के साथ है 720 resolution HD camera में मिल जाता है 720 का HD तो यहाँ पर आपको चलिए देखते हैं आप इसका ports वगेरा देख लेते हैं इसमें आपको क्या के ports में मिल जाता है तो यहाँ पर यहाँ पर आपको मिल जाता है charging ports, justice के बगल में HDMI, line cable और दो USB मिल जाता है 3.1 यहाँ पर आपको audio jack मिल जाता है slim laptop है यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मिल जाता है SD card के लिए एक USB 2.1 मिल जाता है और locking के लिए यहाँ पर आपको मिल जाता है अगर पीछे की बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाता है fan और पीछे से कुछ इस टैप का look में आपको laptop देखने का मिल जाता है अगर बैक भी बात करें तो बॉस्टो का लोगो दिख जाता है जिस्ट पीछे में यहाँ पे आपको बॉस्टो दिख जाता है यहाँ पे आपको सीलियल नमर बगेरा मिल जाता है और जस्ट इसकी नीचे आपको फैन मिल जाता है लैपटोफ फीन मिल जाता है यहाप आपको घुरीपिंग के लिए मिल जाता है यहाप आ पर ग्रेपिंग दिया हूँँ हैë झाती है साहथ यहाप आगर बात करें स्पीकर की इसमें तो इसमें आपको Quad speaker मिल जाता है, दो speaker इसको नीचे में मिल जाता है, Sun quality भी बहुत बहतरी निसमें आपको मिलता है, 2021 का recently launch laptop है ये, 1.7 kg के इसका आपको weight है, 1.7 kg इसमें आपको weight मिल जाता है, तो मैं कहूंगा कि ज्यादा weight नहीं है, look बहुत ही खुबसूरत है, investigated graphics मिल जाता है, DOS है, आप अपना हिसाब से इसमें आपको windows डलवा सकते हैं, ये अगर आपको professional windows डलवाना है, तो आप इसमें डलवा सकते हैं, professional key के साथ आता है, डलवा सकता है, stories में आपको एक one TV stories मिल जाता है, बट इसमें अगर आप SSD लगा दें, तो ज़्यादा बढ़ी हैं, आपको ज़्यादा बढ़ी हैं performance इसमें मिल जाता है, minimum 256 GB के SSD आप लगा दें, तो one TV प्लस 256 GB SSD मिल जाएगा, और ये जो डल का सेंटरी लॉज 35 से 11 है, ये 3501 अगर आप purchase कहना चाहतें, तो उससे ज़्यादा features इसमें आपको मिल जाता है, और उससे ज़्यादा बेहतरी निसमें आपको, कम range में ज़्यादा बढ़ी है features भी मिल जाता है, और ज़्यादा बढ़ी है configuration भी मिल जाता है, जैसे कि आपको backlight वगिरा मैंने बताया हैं, आप देख सकते थे, तो यहाँ पर आपको और सारा data मैंने बाइव सॉफन करके दिखा सकते हैं, चार कोर का processor इसमें आपको मिल जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, आई फाइब 11th generation processor मिल जाता है, 2.40 minimum इसका आपका clock speed है, ट्रो बेश्टिंग 3.6 तक जाता है, चार कोर का processor इसमें आपको मिल जाता है, कोर भी आप देख सकते हैं, 8GB RAM मिल जाता है, 266 MHz का आपको RAM मिल जाता है, RAM speed के अगर बात करें तो 266 MHz में आपको RAM का speed मिल जाता है, Wi-Fi मिल जाता है, Bluetooth मिल जाता है, Wi-Fi 6 मिल जाता है, अब Bluetooth 5 मिल जाता है, माफ करिएगा, तो कैसे यहाँ पर देख लेते हैं, इसके detail में और क्या के यहाँ पर आपको मिलता है, यहाँ पर आप SSD देख सकते हैं, इसमें SSD इन बिल्ड है, SSD इसमें लगाया गया है, आप भी इसे SSD लगा सकते हैं, अगर आप Bluetooth परचेज करते हैं, तो इसमें आप SSD लगवा ले, जादा बढ़ियां performance के लिए, आप SSD जरूर यूज करें, 256GB WD M.2 इसमें SSD आप लगा के परचेज कर सकते हैं, कंपनी के तरफ से कोई issue नहीं है, अगर आप इसमें SSD लगाते भी हैं, तो आपको warranty बगेरा में कोई problem नहीं आएगा, आप अरामसी से लगा सकते हैं, और बढ़ियां configuration में ये convert कर सकते हैं, तो गैस उमीद करते हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो थैंक्यू सो मच गैस, बहुत ये अच्छा laptop है, market price मैं आपको फिर से बता देता हूँ, अगर आपका range approach 53 का है, तो आप इसे purchase कर सकते हैं, थैंक्यू सो मच,